एंडिपीएस विशिष्टर नियादीश बुला की दस व्यास ने शुक्रवार को पास साल पुराने रोडा तसकरी प्रक्रण में फैसला देते हुए तीन आरोपियों को दस-दस साल की कारावास की सजा से दंडित किया है नियादीश ने एक एक लाक की अर्थदन तथा अदम अदाईगी एक वर्ष के कारावास की सजा से भी दंडितिया है अपर लोग अभी हो जग डाइमंड स्टिंग ने बताया कि मसुद अथाना पुलिस ने 12 मई 2016 को दुराने नाकाबंदी शेरगर के निकट दो कारों को रुखवा कर उनकी तलाशी ली तो पाया कि दोनों कारों में रखे साथ कटों में 158 किलो 300 ग्राम डोडा बढ़ा हुआ है इस दुरान पुलिस ने कारों में सवार खेत आराम पुत्र हनुमान राम निवासी रतंगर चुरू किया राम पुत्र जसा राम निवासी खींसन नागूर राम पाल पुत्र नारायन राम निवासी खींसन नागूर क को मोके से गिरफदार कर लिया जबकि एक अन्य आरोपी नरैंदर कुमार, पुतरगंपस, सिंग, निवासी, नीमच, मदरबरदेश, मोके से फरार होने में काम्याब हो गया था जो अभी भी पुलिस गिरफद से दूर है एपीपी सिंग ने बताया कि उक्ति प्रक्रण में सरकार की ओर से उनिस कवात था, चासर दस्तावी इच पेश किये करे, मालूम हो कि तीनों आरोपी प्रक्रण से लेकर अब तक न्याई कभी रक्षा में चल रहे थे जिसका उनके पास कोई लाइसेंस भी परमिट नहीं था, इसके सम्मण में अभीजन के दोरा टोटल गुनिस कवा करा है और 66 दस्तावीज नियाईले में पेश किये गए, बात अन्विक्षा नियाईले के दोरा इनको 8 बटा 15 के अंदर डंडित करते हुए, 10-10 साल का कारव एक एक लाग जुर्माने से निंडित किया गया और अदम अदाई की जुर्माना एक वर्सका 14 कारवास अतहिक रूप से बुगतना होड़। जिसमें अपने हुनर को पहचानने के लिए जगदंबा महिला सिलाई साक्षरता मिशन के तहर सिलाई का कोर्स सीखिए, जिसमें सिलाई से संबंदित सारे कारे उचित प्रेस्टिक्षन के माध्यम से सिखाये जाते हैं। तो आज ही इन कोर्स को सीखने के लिए अपना इस्तान सुनिशिक करवाएं। तो आज ही न अविष एक प्रेस्ट्एं से संबंदित सारे को सिलाई सिखिए, यद विए एका को सीखित प्रेस्चाली फ्रेस्टिक्शन के माध्यम इझतित प्रेस्परत्रों।